हेलो दोस्तों, Avi Mak यूट्यूब चैनल में मैं अरविंद मकवाना आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे WEEKLY CURRENT AFFAIRS 19 to 25 मई 2020। आज के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। आतंकवाद विरोधी दिवस किस दिन मनाया जाता है? 21 मई को। भारत और किस देश ने हाल ही में 5 नए बंदरगाहों और 2 नए प्रोटोकॉल्स मार्गों के संचालन के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए? बांग्लादेश, भारत और बांग्लादेश ने। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने आपातकालीन क्रेडिट लाइन गारंटी योजना, कौन सी? आपातकालीन क्रेडिट लाइन गारंटी योजना ECLGS के अंतर्गत कितने लाख करोड़ रुपए की अतिरिक्त राशि उपलब्ध कराने की मंजूरी दे दी है? 3 लाख करोड़ रुपए। कितने? 3 लाख करोड़। नेक्स्ट, कोविड नाइन्टीन का टीका बनाने के लिए भारत बायोटेक और किस देश के फिलाडेल्फिया स्थित थॉमस जेफरसन विश्वविद्यालय के बीच समझौता हुआ है? तो वो है अमेरिका देश। चीन की सरकार ने हाल ही में किस देश के निर्यात पर 80% का टैरिफ लगा दिया है? ऑस्ट्रेलिया। भारतीय वायुसेना IAF એટલે कि इंडियन एयरफोर्स ने कितने करोड़ रुपए की 3 बड़ी अधिग्रहण परियोजनाओं को रोकने का निर्णय लिया है? तो 8,000 करोड़ रुपए की जो परियोजनाएं थी 3, उनको रोकने का निर्णय किया गया है। विश्व बैंक और भारत सरकार ने हाल ही में कितने मिलियन डॉलर के समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं? 750 मिलियन डॉलर। भारत ने फिलिस्तीनी शरणार्थियों के कल्याण हेतु काम करने वाली संयुक्त राष्ट्र राहत और निर्माण एजेंसी को कितने मिलियन अमेरिकी डॉलर की सहायता राशि प्रदान की है? 2 मिलियन अमेरिकी डॉलर। भारतीय इस्पात संघ इंडियन स्टील एसोसिएशन ने हाल ही में किसे अपना नया अध्यक्ष नियुक्त किया है? दिलीप उम्मेन को हाल ही में नियुक्त किया गया है। किस देश के प्रधानमंत्री थॉमस थाबा ने औपचारिक रूप से अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? तो वो देश है लेसोथो। लेसोथो देश के प्रधानमंत्री ने इस्तीफा दे दिया है। पश्चिम बंगाल सरकार ने राज्य में अम्फान तूफान के बाद पुनर्निर्माण कार्य के लिए कितने हजार करोड़ रुपए का कोष गठित किया है? तो वो है एक हजार करोड़ रुपये। हाल ही में नाबार्ड के नए अध्यक्ष कौन बने? गोविंदा राजुलू चिंटला। कौन बने? गोविंदा राजुलू चिंटला। अमेरिकी सीनेट ने किस देश की कंपनियों को स्टॉक एक्सचेंज से हटाने का विधेयक पारित कर दिया है? तो वो देश है चीन। अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस किस दिन मनाया जाता है? 21 मई को। विमानन मंत्रालय ने लॉकडाउन के बीच किस तारीख से एक तिहाई घरेलू उड़ानों को फिर से शुरू करने की घोषणा की है? तो वो है 25 मई। 25 मई से विमान चालू हो जाएंगे। अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस किस दिन मनाया जाता है? 22 मई को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस। आरबीआई ने 22 मई 2020 को रेपो रेट में कितने फीसदी की कटौती की घोषणा की है? 0.4 फीसदी। आरबीआई ने हाल ही में रिजर्व रेपो रेट को 3.75% से घटाकर कितने प्रतिशत कर दिया है? 3.35% किया है। हाल ही में किस आईटीआई के अनुसंधानकर्ताओं ने अल्जाइमर की वजह से थोड़े समय के लिए जाने वाली याददाश्त को रोकने या कम करने हेतु नए तरीके विकसित करने का दावा किया है? आईआईटी गुवाहाटी ने। किस राज्य सरकार प्रत्येक वर्ष मानसून के बाद आने वाले स्वाइन फ्लू या मौसमी इन्फ्लुएंजा का मुकाबला करने के लिए राज्यव्यापी टीकाकरण कार्यक्रम शुरू किया है? तो वो है हरियाणा ने। जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने उभयचरों के की 20 प्रजातियों को गंभीर रूप से लुप्तप्राय और कितने को लुप्तप्राय के रूप में सूचीबद्ध किया है? 35 को। 20 प्रजातियों को गंभीर रूप से लुप्तप्राय और पूर्ण लुप्तप्राय जो है वो 35 को किया है। नाबार्ड ने हाल ही में खरीफ और प्री मानसून संचालन के लिए कितने करोड़ रुपए के फंड जारी किए हैं? 20,500 करोड़ रुपये।
हाल ही में किस देश ने फलस्तीनी शरणार्थियों के लिए आर्थिक सहायता का योगदान दिया है? भारत ने। विश्व मधुमक्खी दिवस किस दिन मनाया जाता है? 20 मई को। किस राज्य से गुजरने वाले प्रवासी श्रमिकों के लिए चरण पादुका अभियान शुरू किया गया है? मध्य प्रदेश के लिए। किस देश ने ओडिशा और पश्चिम बंगाल से टकराने वाले चक्रवात का नाम अम्फान रखा है? वो है थाईलैंड। थाईलैंड ने इसका नाम रखा है। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी W H O World Health Organization के कार्यकारी बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? डॉक्टर हर्षवर्धन को। उत्तर प्रदेश के जेवर में नोएडा अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट को बनाने के लिए किस देश की कंपनी को केंद्रीय गृह मंत्रालय ने स्वीकृति दे दी है? स्विट्जरलैंड की कंपनी को। किस राज्य की दिबांग घाटी में प्रस्तावित 3097 मेगावाट की एटालिन जल विद्युत परियोजना की वजह से जैव विविधता पर पड़ने वाले प्रभाव को लेकर पर्यावरण कार्यकर्ता इस परियोजना को रद्द करने की मांग कर रहे हैं? तो वो है अरुणाचल प्रदेश राज्य। नेक्स्ट, हाल ही में किस बैंक ने वीडियो के जरिए केवाईसी स्वीकार करने वाला देश का पहला बैंक बन गया है? कोटक महिंद्रा बैंक। किस राज्य ने हाल ही में स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए साइबर स्पेस एक्सेलरेटर लॉन्च किया है? कर्नाटक सरकार ने। विश्व उच्च रक्तचाप दिवस यानी वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे किस दिन मनाया जाता है? सत्रह मई को। किस राज्य सरकार ने हाल ही में सैनिकों के लिए निःशुल्क बस सेवा शुरू की? राजस्थान सरकार ने। हाल ही में बेंजामिन नेतन्याहू कितनी बार इजरायल के प्रधानमंत्री बने? तो ये पांचवी बार जो है वो प्रधानमंत्री बने हैं। हाल ही में किस देश के वैज्ञानिकों ने सुपर अर्थ की खोज की है? न्यूजीलैंड। विश्व दूरसंचार एवं सामाजिक सूचना दिवस किस दिन मनाया जाता है? सत्रह मई को। राष्ट्रीय डेंगू दिवस किस दिन मनाया जाता है? सोलह मई को।
किस राज्य सरकार कोरोना वायरस महामारी के मद्देनजर राज्य के सभी जिलों में आईपीसी की धारा 144 तीन महीने के लिए बढ़ा दी है? तो वो है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ ने तीन महीने के लिए 144 लागू की है। विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ की 73वीं दो दिवसीय वार्षिक विश्व स्वास्थ्य सभा का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? जिनेवा में, जो उनका जो हेडक्वार्टर है जिनेवा, वहीं पे। और जिनेवा कौन से देश में है? स्विट्जरलैंड में। अंतर्राष्ट्रीय प्रकाश दिवस किस दिन मनाया जाता है? 16 मई को। भारतीय सेना द्वारा सामान्य नागरिकों को कितने साल के लिए सेना में शामिल करने के संबंधित एक प्रस्ताव पर विचार किया जा रहा है? तीन साल के लिए। तीन साल के लिए कोई भी सेना में जा सकता है, ऐसा अभी प्रस्ताव के लिए विचार चालू है। अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस किस दिन मनाया जाता है? अठारह मई को अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने हाल ही में घोषणा की कि वे अपने वेतन का कितने प्रतिशत कोरोना महामारी के खिलाफ लड़ाई में भारत सरकार की सहायता के लिए दान करेंगे? तीस प्रतिशत। अपनी सैलरी का तीस प्रतिशत जो है वो भारत सरकार को वो डोनेट करेंगे, यानी देंगे। किस राज्य सरकार ने हाल ही में राज्य में फसल उत्पादन को प्रोत्साहित करने के लिए राजीव गांधी किसान न्याय योजना, कौन सी? राजीव गांधी किसान न्याय योजना शुरू करने का फैसला किया है? तो वो राज्य है छत्तीसगढ़। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के अनुसार शहरों से गांवों की ओर जा रहे प्रवासी मजदूरों को रोजगार की कमी न हो, इसलिए मनरेगा का बजट कितने करोड़ रुपए बढ़ा दिया गया है? चार हजार, सॉरी, चालीस हजार करोड़ रुपए बढ़ा दिया गया है। कितना? चालीस हजार करोड़ रुपये। केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने हाल ही में घरेलू रक्षा और एयरस्पेस के लिए कितने करोड़ रुपए की योजना को मंजूरी दे दी है? चार सौ करोड़। नेक्स्ट, पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित और किस देश के राष्ट्रीय प्रोफेसर अनीसुज्जमान का 83 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? बांग्लादेश।
हाल ही में भारत सरकार, पश्चिम बंगाल सरकार और विश्व बैंक के मध्य पश्चिम बंगाल के दामोदर घाटी कमान क्षेत्र में सिंचाई सेवाओं तथा बाढ़ प्रबंधन के लिए कितने मिलियन डॉलर के एक ऋण समझौते पर अनुबंध किया गया? 145 मिलियन डॉलर। तो दोस्तों ये था WEEKLY CURRENT AFFAIRS जो 19 से लेके 25 तक हमने देखा, 25 मई तक। अब आपकी टेस्ट जो हमने वीडियो लिए देखा है उसी में से आपको यहाँ पे चार क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। उससे पहले अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिए और अभी चैनल को सब्सक्राइब करना बाकी है और ऐसे ही वीडियो आप पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बाजू में दिए हुए बेल को प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसे वीडियो आपको आगे भी मिलते रहे। और इस वीडियो की अगर PDF पाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मेरी टेलीग्राम चैनल की लिंक है, प्लस WHATSAPP ग्रुप की लिंक भी दी हुई है, तो वहां पर जाकर आप इसकी PDF ले सकते हैं। एक, हाल ही में नाबार्ड के नए अध्यक्ष कौन बने? दो, अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस किस दिन मनाया जाता है? तीन, विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी W H O World Health Organization के कार्यकारी बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? मोस्ट टाइम क्वेश्चन ये पूछा जाएगा। जो हमारे स्वास्थ्य मंत्री है उसी को इसका जो बोर्ड का अध्यक्ष है वो चुना गया है। अब कौन है आपको जवाब देना है। किस राज्य से गुजरने वाले प्रवासी श्रमिकों के लिए चरण पादुका अभियान शुरू किया गया है? तो चारों क्वेश्चन के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं, जिससे मुझे पता चले कितने लोग अच्छी तरह से वीडियो देखते हैं और कितने लोगों को इनका आंसर आता है। आशा रखता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching my video.